पूरे आज ढाई महीने हो चुके हैं जी सिंघू और कुंडली बॉर्डर पर स्टार्टिंग में शुरू से ही मैं इसी तरह अपने आप को जंजीरों में जकड़ के रखा हुआ है। मौजूदा सरकार को, सेंटर सरकार को दिखाने के लिए भाई हम आज़ाद होकर भी आज़ाद नहीं है। अगर आज़ाद होते तो आप सड़कों के ऊपर देख रहे हो, हमारी माँ बहन, बच्चे, बुजुर्ग, नौजवान, छोटे बड़े, हम सब आज सड़कों के ऊपर रुल रहे हैं। अगर आज़ाद होते तो मोदी सरकार जो तीन काले कानून किसानों के ऊपर थोपे हैं उनको वापस ले लेते, फिर तो मानते भाई ठीक है हमारी बात को माना गया है। इसीलिए हम आज़ाद होकर भी आज़ाद नहीं है, पूरी तरह गुलामी की जंजीरों में जकड़े पड़े हैं। जैसे हम सभी किसान, भारतवर्ष के सभी किसान, जैसे मैं महसूस कर रहा हूँ इसी तरह मेरे भारतवर्ष के सभी किसान महसूस कर रहे हैं भी हम आज़ाद नहीं हैं, हम आज़ाद होकर भी गुलाम हैं। अगर सरकार हमारे हम हमें हम हमें कह रहे हैं हम ये किसानों को याद कर रहे हैं तो welcome. हम तो कहते हैं हम ये तीन कानूनों से हम हमें याद याद होएं तो हम अपने घर जाएं। हम तो मांग रहे हैं, अगर ये सरकार बोल रही है भाई हम याद कर रहे हैं तो जी आप सरकार का बहुत धन्यवाद, हम शुक्रिया करते हैं भी हम अपने बच्चों के पास जो काफ़ी लंबे समय से किसान सड़कों के ऊपर बैठे हैं वो आप अपने घर बच्चों के पास जाएंगे। हम तो welcome करते हैं सरकार का भी शुक्रिया, धन्यवाद, welcome. हम तो ये ये तो नहीं कहते भी ठीक है हम मैं हम ही याद हुए इस तीन कानूनों से जो कि किसानों के ऊपर लगाए गए हैं। हम और कुछ नहीं मांग रहे हैं, हम सिर्फ अपना जो रोजी रोटी है वही मांग रहे हैं। तो आज़ाद कर रहे हैं तो बहुत welcome, खुशी है हमें, बहुत खुशी है। मैं यही मैं सरकार को यही कहना चाहता हूँ भाई भी हम एक मैसेज है भी हम हम जंजीरों में सभी किसान बंधे पड़े हैं। एक मैसेज है जैसे मैं बंधा पड़ा हूँ ना, इसी तरह जो तीन कानून सरकार ने किसानों के ऊपर थोपे हैं उनसे हमें घुटन होती है, हम घुटन महसूस करते हैं सभी किसान भी हमें हमारे लिए अच्छे नहीं है। इन इन कानून से, तीनों कानून से हमें आज़ादी चाहिए, बस हमें आज़ाद कर दें, हम खुश हैं, हम और कुछ नहीं मांग रहे कि सरकार से। तो ये जंजीरें भी टूट जाएंगी, सब कुछ हो जाएगा, हम अपने घरे चल जाएंगे। सरकार हमारी बात सुने, हमारे जो बत्तीस जत्थेबंदियाँ हैं हमारी, उनसे बात करें, बात करके इस मसले का कोई ना कुछ ना कुछ हल निकालें तो ए, हम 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 आज़ादी मिले, हम हम अपने घर घर जाएं। हल तो निकलना चाहिए ना, कोई ना कोई हल तो निकलेगा तो ही बात बनेगी, नहीं तो कोई ए, बात तो बनने वाली नहीं है। अगर सरकार भी एक कदम आगे उठाए तो हम भी ए, हमारी जत्थेबंदियाँ जो बत्तीस जत्थेबंदियाँ बात करने के लिए तैयार हैं, तो नहीं तो भाई हम शांति शांतिमय तरीके से हम ये धरना धरने पे बैठे रहेंगे, हम जाने वाले तो नहीं है। हम हम तो शांति से काम जो भी है शांति से ही करेंगे और शांतिमय तरीके से चलेंगे। ये धरना चालू रहेगा जिस जि, जितनी देर तक ये सरकार ये तीन कानून वापस नहीं लेती, ये ये धरना बिल्कुल चालू रहेगा, इसी तरह रहेगा, हम बैठे रहेंगे।
सरकार ने बैठाएगी तो बैठे रहेंगे, हम जाने वाले तो नहीं हैं, बैठे रहेंगे बिल्कुल। इसकी चाबी अडानी और अंबानी के पास है, तो मोदी जी चाहे चाबी ले और जिंदरा खोले, हम जाएं अपने घर। हम तो कह रहे हैं हम अपने घर जाएं, हमें जो तीन कानून इनको वापस लो तो किसान, सभी किसान अपने घर जाएं। कोई भी है घर, काम सभी किसानों को है, कोई भी है नहीं अपने काम छोड़ कर आए हैं सभी किसानों के। मेरा मैं जब सिंघू बॉर्डर की स्टेज पर आया था, मेरी माता जी का चूल्हा, मेरी नौजवान बिटिया थी बीस साल की, उनकी डेथ होगी। मेरे मेरे पिताजी थे लंबे समय से, उनकी डेथ होगी। और जब मैं सिंघू बॉर्डर की स्टेज पर आया था तो अभी मेरे को दो तीन दिन हुए थे आए को, और मेरी माता जी, मेरी माँ, ए, उसकी उम्र छियासी साल थी, उनका चूल्हा टूट गया। हमारे पंजाबी में चूकना बोलते हैं, ये वाला गिर के चूल्हा वो टूट गया। लेकिन मैं फिर भी पूरी तरह इस संघर्ष में डटा पड़ा हूँ। और जे मेरे में इतना जोश है तो आम नौजवान में कितना जोश होगा। जाने वाले नहीं है, इसीलिए मोदी जी हम नहीं जाने वाले।